दोस्तो आटो मोबाल हेलपर चनल में आपका स्वागत है दोस्तो एलेक्ट्रिक दोपईया वाहन बनाने वाली H.O.P. Electric Mobility ने बाहरतिय बाजार में अपने दो नए एलेक्ट्रिक टू वीलर्स को लॉंच किया है कमपईय ने इन नए एलेक्ट्रिक स्कूटर का नाम H.O.P. Life और H.O.P. Leo रखा है दोस्तो खूबसूर डिजाइन वाले इन एलेक्ट्रिक स्कूटरों में इंटरनेट, जीपियस और मुबाइल एप जैसे कनेक्टेट फीचर दिये गए हैं इसके साथ ही ये दोनों एलेक्ट्रिक स्कूटर 125 किलोमेटर तक की ड्राइमिंग रेंज देते हैं वहीं इन दोनों एलेक्ट्रिक स्कूटर में 72 वोल्ट आर्किटेक्चर हाई पर्फॉर्मेंस मोटर दी गई है और वहीं इन में 19.5 लिटर का बूट स्पेश दिया गया है इनके लुक और डिजाइन की बात करें तो ये दोनों एलेक्ट्रिक स्कूटर ट्रेंडी डिजाइन और आकरशक लुक वाले हैं दोनों ही एलेक्ट्रिक स्कूटर को आकरशक कलर एपशन में बेश किया गया है दोस्तों वहीं दोनों स्कूटर में तुलना करें तो होपी लाइफ स्कूटर का डिजाइन ज्यादा शार्प है ये extension के साथ वी आकार के front apron के साथ आता है वहीं होपी लाइफ की खास बात ये है कि इसमें बैक सपोर्ट दिया गया है जो पीछे बैठने वाली सवारी को आरामदाई क्यातरा का अनुबब देता है दोस्तों कमपनी ने होपी लाइफ को लाइफ वैसिक, लाइफ और लाइफ एक्स्टेंडड वेरेंट्स में पेश किया है कमपनी का दावा है कि इस नई एलेक्ट्रिक स्कूटर में 125 किलोमेटर तक की ड्राइविंग रैंज दी गई है कमपनी का दावा है कि इस नई एलेक्ट्रिक स्कूटर में 125 किलोमेटर तक की ड्राइविंग रैंज मिलती है और वहीं इन electric scooter की top speed 50 km प्रती गंटेगी है साथ ही इन electric scooter में internet, GPS और mobile app जैसे connected features दिये गए हैं और वहीं ये electric scooter 180 kg का वजन उठाने में सक्षम है साथ ही company ने HOP Leo electric scooter को भी 3 variants Leo basic, Leo और Leo extended में पेश किया है लुक और design की बात करें तो ये scooter bold और stylish लुक वाला है इसका front apparent HOP life से काफी अलग है दोनों scooter में जो चीज़ें एक जैसी हैं वे हैं LED headlight, sporty rear view mirror, पूरी तरह से digital display, mobile charging port और front storage दोस्तों दोनों scooter में सवार और पीछे बैटने वाले के लिए आराम दाएक ergonomics दिये गए हैं और वहीं HOP Leo electric scooter में dual 2X lithium ion battery pack मिलता है company के मताबिक इन electric scooter की range 125 km की है और वहीं इन electric scooter की top speed 60 km पर दिगंटे की है दोस्तों company का कहना है कि Leo extended की electric motor 2.7 kilowatt तक का mechanical power दे सकती है चले दोस्तों आप आखिर में बात करते हैं इनकी कीमत के बारे में दोस्तों HOP Leo की एक शोरूम कीमत 25,500 रुपे रखी गई है और वहीं HOP Life की एक शोरूम कीमत 65,500 रुपे रखी गई है तो दोस्तों ऐसी ही अपडेट्स बाने के लिए Auto Mobile Helper चनल को सबस्क्राइब करें वीडियो लाइक करें, शेर करें तो इसी के साथ दीजे हमें इजासत, फिर मिलते हैं अगले अपडेट में तब तक आप अपना खयाल रखेगा, बाबाई